हालो गाईज, यूटूब के गुरुकुल हब चैनल में आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं आपको 50 questions बताने जा रहा हूँ railway, ALP और group D के exam के लिए ऐसे question हैं जो railway में बार-बार पूछे जाते हैं भारतिय railway से संब्दित 50 ऐसे question जो हर बार-बार पूछे जा रहे हैं important हो जाते हैं आपके आने वाले group D और assistant local pilot वाले exam के लिए अगर आप इन्हें prepare करके चलते हैं तो definitely यहां से 2-3-4 question आपकी exam में देखने को मिल सकते हैं ठीक है तो start करते हैं आज की यह वीडियो लेकिन उससे पहले में चाओंगा इस वीडियो को आप ज़्यादा सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें तो start करते हैं हमारे questions तो हमारा जो first question है कि विस में railway की शुरुवात कहां पर हुई थी तो railway की शुरुवात हुई थी इंग्लेंड में 1825 में 1825 में हुई इंग्लेंड में है ना सबसे पहले railway की जो शुरुवात हुई है दूसरा कुश्चन बनता है कि भारत में रिलवी की शुरुवाद गवर्नर जनरल लाड डल होजी के काल में 16 अपरेल 1853 यानि कि शनिवार को हुई थी पहली बार भारत में रेल चली थी जन्रल लाड डल होजी के शाशनकाल में उनी के प्रियासों के फलसबरूप 16 अप्रेल 1853 को शनिवार का दिन था और पहली रेल चलाए गए थी और वह रेल चलाए गए थी मुंबई से थाने के बीच में ठीक है फिर आता है प्रथम रेल इंजन का नाम क्या था प्रथम जो पहला रेल इंजन था उसका नाम रखा गया था ब्यूटी क्या नाम रखा गया था ब्यूटी पहली जो ट्रेन थी पहली ट्रेन में कुल 400 यात्र स्ट्राइम में और 14 डिब्डे थे और टोटल 400 यात्रियों ने इस ट्रेन में सफर किया था प्रारंबिक चरण में रेल्वे नीजी छेतर के द्वारा चलाई गई क्योंकि बिटिस भारा सरकार के पास पंड का अबाव था तो एक रेल्वे जो चलाई गई थी वो नीजी यान थी कि जो भी आपकी जर्नी होगी वो सेफ रहेगी इस बात की भारतिया रेल पूरी तरसे गरंटी देता था वर्तमान में लोकल एलेक्ट्रिक ट्रेने मुंबई कोलकाता तदा चेन्नाई में चलाई गई थी जो पहली एलेक्ट्रिक ट्रेन लोकल मुंबई कोलकाता और चे रिल्वे बोर्ड की स्थाफ्टञा मौर्च 1905 में हुई थी लाड करजन के काल में ठीक है रिल्वे के लिए एक बोर्ड की स्थाफ्टञा की गी थी वो की गई मार्च 1905 में उस समय जो गवर्नर जनरल थे वो थे लाड़ करजर भारत में परथम डीजल इंजन अच्ट आवन में चलाया गया था पहला डीजल इंजन उन्नीस सो सतावन उससे पहले जो चलाया जारी थी ट्रेन लेनी है यह सभी कोशन पेडिएफ 50 कोशन और रेलवे के अभी तक के पूछे गए कोशन हैं करीब हमने उसमें सैट बना रहे हैं गुरुकुल फर्स गुरुकुल सेकिंड और सोले सैट हैं और सोले के सोले सैटों में जो कोशन हमने प्रोवाइड किये हैं ठीक है वो सब आफ फ्री आफ कोश्ट आप ले सकते हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा है ना उस लिंक पर किलिक करके वहां से आप वो पीडियेफ डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री आफ कोश्ट है कोई चा next question है कि वर्तमान में डीजल इंजल वारानसी में बनाए जाते हैं बिल्कुल और फिर है प्रतम electric train का नाम डक्कन क्वीन था यह पूना से मंबई वीटी तक चलाए गई थी पहली electric train बिजली से चलने वाली train चलाए गई थी डक्कन क्वीन और पूना से मंबई वीटी तक तैक है वह भारत में है यह ऐसा है वारत का सबसे बड़ा मार्शलिंग यार्ड वो है मुगल सराई याकई कि उत्तर परदेशमें तरफ के लिए आको ट्रेनम लेगिicação वह इतारसी नियुद्ध्ध प्रदीश मद्यप्रदीश के लिए भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन वो है खड़कपूर पश्रिमंगार और रेलवे स्टेशन की बात है रेलवे प्लेटफॉर्म जो अब हो गया है वो हो गया है गोरकपूर तो अब खड़कपूर नहीं है आप गोरकपूर पढ़कर चलेंगे लिए भारत का सबसे बड़ा रेल नदी पूल है नेहरू सेतू पूल सोन नदी पर है डिहरी और सोन नदी बिहार में भारत में सबसे उचाई पर रेलवे स्टेशन जूम सबसे उचाई पर रेलवे स्टेशन हो गया है जूम जो की दार्जनिक वेस्ट पंगॉल में है मेरा था है कि भारत में पर्थाम रेल बस सेवा रेल बस सेवा वो है मेड़तापूर राजस्थान 12 अक्टूबर 1994 इसकी गती 80 किलोमेटर प्रती घंटा थी इसमें ट्राइवेर सहीत कुल 71 यात्री थे जूसमें 15 यात्री खड़े थे पहले जो रेल बस सेवा चलाएगे थी ट्रेन के ही रूपे रेल बस सेवा थी 12 अक्टूबर 1994 में और गती 80 किलोमेटर प्रती घंटा आजाद भारत के पहले रेल मंत्री रेल मंत्री हुए थे आसफ अली इंपोर्टेंट कुशन है पहले रेल मंत्री आजाद भारत के तो वो थे आसफ अली चलते हैं नेक्स कोश्चन पर, नेक्स कोश्चन बनता है कि भारत में रेल्वे की प्रतम महिला चालक, मुंतास, कहां किसे कातवाला से मुम्ताज कातवाला फिरे मेगाल्य, लक्षदीप, सिक्किम, अंडमानिकोबार, दमन्दीप और नागर हवेली में रेलवे लाइन नहीं है बिलकुल अच्छा कोशन है पूचा जाता है उप्षण बेस की इन में से कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ पर रेल सिवा नहीं है तो में गाल्य सिक्किम, आपने पढ़ा होगा पहले से जानते होंगे लक्षदीप, अंडमानिकोबार, दीप समू, दमन्दीप और नागर हवेली ये कि चाशित प्रदेश भी इसके अंदर गर्ठ आते हैं, जहाँ पर रेल वे लाईन नहीं है फिर आता है प्रतम रेल एجन्ट, सर रॉलाण स्टीफन प्रतम रेल एजन्ट थे सर रॉलाण मैक गेनाल स्टीफन important है, note करके चले, बाकि आप PDF डाउनलोड तो करी लेंगे, है ना, प्रतम rail auditor, lieutenant colonel Chesney, फिर है भारत में AC coach की शुरुआत, भारत में AC coach की शुरुआत हुई थी 1936 में, भारत में AC coach की शुरुआत हुई 1936 में, फिर है भारत में प्रतम electric engine का नाम महालक्ष्मी, भारत में प्रतम electric electric engine का नाम था महालक्ष्मी, फिर है भारत में प्रतम railway के द्वारा डाक सेवा, ये था 1907 में पहली बार ऐसा किया गया था, फिर है भारत में rail पट्रियों की चुड़ाई चार परकार की है, जिसकी बाद अभी हमने की थी, चार परकार की रेलवे, पट्रियों की यानिके 1.666 मीटर, ब्राड गेज, और उसके बाद आता है, मीटर गेज, मीटर गेज होता है, 1000 मीटर यानिके 1 मीटर चुड़ाई, फिर नारो गेज, नारो गेज होता है, 762 मीटर, 0.662 मीटर, फिर आता है, स्पेशल गेज, 610 मीटर, 0.610 मीटर, तो चार गेज हैं, ट् प्टंड imp Treo की चड़ाइ को लेकर फिर था छोटी लाइन की super FR से छोटी लाइन की सूपर फास्ट स्टेनलाइन चलाई गए थी पिंक सिटी एक्स्प्रेज दिल्ली से जैपूर जो एक केए से चराइन से लेक।यूथे हमाम से से शोटी लाइन की सुपर यात्रिक बीमा योजना के नाम से, फिर आता है प्रथम बार रेल बजट का दूर दर्शन से सीधा प्रशान हुआ था 24 il March 1994, बिलकूर रेल बजट का उसका सीधा प्रशान हुआ दूर जर्शन चैनल से और 24 il March 1994, फिर आता है रेल मंत्री श्री के जासरीफ जाफर सरीफ वे श्री लालू प्रशाद यादव ने सरवाद एक पांच बार लगातार रेल बजट प्रसुत करने का जो श्री जाता है वो जाता है श्री सी के जाफर सरीफ को और श्री लालू प्रशाद यादव जी को फिर आता है हजरत निजामोद्दीन भारत का पहला रेलेवे स्टेशन था जिसके रख रखाव का भार किसी प्राइवेट कमपनी जीके टायर्स को 1995 में सौप आ गया था तो ये भी पहली बार हुआ था कि किसी भी भारत के रेलेवे स्टेशन का रख रखाव एक प्राइवेट कमपनी समाल रही है और जिस कमपनी का नाम था जीके टायर्स 1995 में किलियर भारत पाकिस्तान के बीच समझोता एक्सप्रेश विथार एक्सप्रेश चलती है ये बस इसमें क्या रहता है कभी चल जाते है कभी जब आप से संबंद अच्छे होते हैं तो चलाई जाती है नई तो फिर किसी ना किसी कारण वस्ष रोग दी जाती है सताब्दी एक्सप्रेश 1988 में जवाहर लाल नहरू की जनम सधी पर चलाई गई थी और प्रतम सताब्दी एक्सप्रेश दिल्ली से भोपाल तक चली थी पहली सताब्दी एक्सप्रेश चली थी दिल्ली से भोपाल और किस वज़े से चलाई गई थी 1988 में जवाहर लाल की जनम सदी पर चलाई गये थी, फिर है कि railway staff college, अब railway staff college की अगर बात की जाए तो वो है आपका बड़ोधरा में, ठीक है, railway staff college बड़ोधरा में है next आते हैं कि असम railway द्वारा 1950 में जुड़ा गया था, असम को जुड़ा गया था 1950 में, भारत में कुल railway station है, 7083 कुल railway station 7083 palace on the wheel, train की शुवात 1982 में ततकालीन रेल मंद्री, प्रकास चंदर सेठी द्वारा की गई थी, palace on the wheel ठीक है, राजिस्तान में चलती है, 1982 में ततकालीन रेल मंद्री, प्रकास चंदर सेठी के द्वारा चलाए गय थी, भाब इंजन का विश्कार के था, Thomas सेबरी ने, 1608 में यूकी में, फिर आथा लोकोमोटीव लोकोमोटीव होता है रिचर्ड इवचिक 1804, United Kingdom तो लोकोमोटीव इंजन का जो विश्कार किया गया था, वो किया गया था रिचर्ड इवचिक की द्वारा फिर आथा, डीजल इंजन रुडोल्फ डीजल रुडोल्फ टीजल के द्वारा और 1805 में और ये जर्मनी में फिर आथा, रेल दुरगटना के कारण इस्तीफा देने वाले भारत के पहले रेल मंतरी थे श्रीलाल बहादुर शास्त्री श्रीलाल बहादुर शास्त्री जो भारत के प्रिधान मंतरी भी रहे तो रेल दुरगटना के कारण उन्होंने अपने रेल मंतरी पद से भी इस्तीफा दे दिया था भारते रेल को 17 जोंस में विबक्त किया गया है, जिसमें 16 पुराने और एक नया जों शामिल है, रेल्वे मंतरलों की संक्या 67, 67 है भारते रेल्वे में नियुनतम कराया 4 रुपया है अब 4 रुपया नहीं है, अब तो बढ़ा कर 10 कर दिया गया है, ठीक है तो पुराना, प्रीवेस एर का कोश्चन है पुराना कुश्चन है, ठीक प्रतम पंच वर्षी यूजना में रेल्वे के लिए 423 करोड रुपय का आवंटन किया गया था प्रतम पंच वर्षी यूजना में रेल्वे के लिए 423 करोड रुपय का आवंटन किया गया था के लिए चलते हैं आगे देश के पहले पूर्ट है रेफ्रिजरेटिट कोच का निर्मान रेल कोच फैक्टे कपूर थला में वह पूरी तरह से रेफ्रिजरेटिट कोच था और ऐसा किया गया रेल कोच फैक्टे कपूर थला में दिल्नी मेट्रोर्येल की पहली महिला ओपडेटर मिनक्षी शर्मा है। भारतिया रेल्वे बोर्ड की पहली महिला सदस्य बनने का सोबाग्य विजयलक्ष्मी विश्वनाथन को प्राप्थ हुआ था। जो भारतिया रिल्वे बोर्ड है उसकी पहली महिला सदस्य है विजयलक्ष्मी विश्वनाथन रिल्वे में करमचारियों की भरती है तो 19 रिल्वे भरती बोर्ड है 19 रिल्वे भरती बोर्ड बनाए गए है वर्ष 2011 बारा में रिल्वे बजट में रिल्वे करमचारियों के ब जाते हैं और यह सब कोष्चन से लिएगई पार पूछे जा सकते हैं क्योंकि यहीं से कहसे भाणssa पूछे जा रहे हैं तो इसी तरह की काम की वीडियो भी हम लगातार आपके लिए लाते रहेंगे जो आपके a radioactive Exam gk के लिए बहुत ज़्यादा beneficial- Coralprising here यह आप भी जानते हैं, रिल्वी के एक्जाम में जीके के एक अलग वेटेज होती है, जालातर कोशन जीके से जर्नल अवेने से उचे जाते हैं, ठीक है, तो इसी वीडियो को आप चादा सदा लाइक करें, शेर करें, और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो च रख सकते हैं, तो अभी तक के वीडियो में इतना ही,